जब बैचक होनी है जिसमें खबर जो आ रही है वो ये की पांच तारीक को भूमी पूजन हो सकता है आप वहाँ पर मौचुद हैं क्या कुछ बाते चल रही हैं वहाँ जो मीटिंग है जो तीन में होगी यहाँ पर कई लिहाँ से बहुत महत्पूर्ण है क्योंकि पहली बात जब से ट्रस्ट बनाया गया उसके बाद इतनी बड़ी मीटिंग कोई हुई नहीं जिसने सारे ट्रस्टी बैट करके कोई प्लानिंग आगे कर रहे हूं क्योंकि बार ब चल रहा है ज्यादा लोग इखटे नहीं हो सकते प्रदानन्तरी की अलग वेस्टता है इन सब चीजों को देखते हुए कई बार ये टल चुका था लेकिन सूत्रों के हवाले से जो खबर आ रही है वो पांच अगस्त के दिन के लिए शायद एक्तिती तैकी गई है जबकि प्रदानन्तरी नहीं मुदी यहां पर आएंगे और शिलान्याश करेंगे और इसी को लेकर के तमाम चीजियों की चर्चा आज होनी है जिसमें जो निर्मार समिती के अद्धिक्ष हैं पेंद मिस्स के लावा ट्रस्ट के जो अद्धिक्ष हैं रित्रिकॉपाल दास चंपत तो ये सब चीजों पर लेकर करके चर्चा होगी लिखने शबसे मुखि बात ये है कि आखर किस दिन से निन्हमान कारे शुरू हो और उसकी तारीख कैसे प्रदानन्क nessa की के आने की तारीख के साथ मेल खाए मेजश करोणा संग्रमल काल में इसी असी सब चीजों को लेकर सम होगा क्योंकि पहले सही संद समाज खुद भी ये कहता है कि प्रधान विंत्रे खुद आए और शिला नयास में हिस्साले और उन्हीं के हां तो शिला नयास होना चाहिए लेकिन संदों का क्या कहना इसको लेकर वो भी सुनते हैं इस सुबैठ़ज में तो असना भी जो हमारा पुराना मांचित्र है इस वर मुहर लगेगी आप भी नेर इकिया जाएगा इसी मांचित्र पर अगवान से रामी की जनती पर अपर जाने गाने गाए और मौदी जी का को जब पक्र दे जा गया था अभी क्यार लेतर आया क्या है इसकी रुशन में पूर जान का लिए लेकिन हम लोग यही जाते हैं वजी यहां पर आप मंदर का लिवारा काता है देखिए आज का जो बैठ़क सिर्राम जन्म भूमी तित्य छेत्र तश्ट के है वह बड़े महत्त पूर बैठक है महत्त पूर बैठक इसलिए है कि कुछ ऐसे समयस्याएं हैं का समाधान आज बैठक में करना है कुछ लोगों के मांग है जो पूराना माडल है इस माडल के पेक्षा बड़ा माडल बनाए जाए और मंदिर भाबति बने